Hello everyone, welcome to atway. आज के इस वीडियो डिस्कशन में हम देखेंगे कि सैटेलाइट कैसे काम करती है, सैटेलाइट जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है उसे Geostationary orbit में ही क्यों रखा जाता है। इसके अलावा हम सैटेलाइट इंटरनेट की भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। तो इससे पहले हम जान लेते हैं थोड़ा सा बेसिक सैटेलाइट का, सैटेलाइट कैसे काम करती है ये सब। तो हमें डेटा सैटेलाइट, सैटेलाइट टेलीविज़न से हमें डेटा कैसे प्राप्त होता है ये सब थोड़ा सा जान लेते हैं। जब हमें सैटेलाइट से कोई डेटा प्राप्त होता है तो उसमें बफरिंग नहीं होती, जबकि नॉर्मली आप इंटरनेट का यूज़ करते हो तो उसमें बफरिंग होती है। ऐसा क्यों होता है? सबसे पहले देख लेते हैं बेसिक ऑफ सैटेलाइट। तो सैटेलाइट जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक निश्चित orbit में घूमती है, उसी प्रकार से अगर कोई सैटेलाइट Geostationary orbit में रखी हुई है तो वो एक निश्चित orbit में रोटेट करती रहेगी पृथ्वी के साथ साथ। और आपको पता है पृथ्वी, हमारा पृथ्वी थोड़ी सी टिल्टेड है, साढ़े तेईस डिग्री टिल्टेड है अक्षों पर। तो इस प्रकार से ये रोटेट करती रहेगी पूरे तीन सौ पैंसठ दिन तक एक निश्चित स्थान पर रहेगी। और अगर ऐसी सैटेलाइट से हमें डेटा चाहिए तो Geostationary orbit पे, इस orbit पे बहुत सारी सैटेलाइट लगानी पड़ेगी। आज के डेट पे लगभग चार हज़ार से चार सौ, साढ़े चार सौ सैटेलाइट Geostationary orbit पर हैं अभी। अगर इसकी रेडियस की बात करें, लगभग बयालीस हज़ार एक सौ चौंसठ किलोमीटर। अलग-अलग डेटा आपको अलग-अलग जगहों पे मिल सकता है, तो लगभग इतना है। इसी अक्ष पर संभव है कि अगर कोई सैटेलाइट है यहाँ पर रखी गई है तो वो अर्थ के साथ-साथ रोटेट करती रहेगी। 24 घंटे, अगर अर्थ 24 घंटे में लगभग 23 घंटे और 56 मिनट में अपना एक चक्कर पूरा करती है, तो ये साथ-साथ में उसके एक चक्कर अपना पूरा कर लेगा सैटेलाइट एक ही सेम स्थान पर। आपका एक सवाल हो सकता है कि सैटेलाइट को ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है। तो नॉर्मली इसमें सोलर पैनल लगे होते हैं। अगर सोलर पैनल कभी सूर्य का प्रकाश ठीक से नहीं पड़ पा रहा है तो उसके लिए इसमें होती है बैटरी, जो सोलर पैनल से ही चार्ज हो जाती है जब ज़रूरत होती है, इसका ये यूज़ कर लेता है। ये अपने स्थान से ना भटके इसके लिए इसमें थ्रस्टर लगा होता है जो इसे हल्का सा बल देता है, जिससे ये अपने एक स्थान पे बना रह सके। इसके अलावा सैटेलाइट में ट्रांसपोर्टर, रिसीवर, ट्रांसपोर्टर के रूप में receiver, amplifier and remote noise होता है, जो सिग्नल को ट्रांसमिट करता है।
सैटेलाइट जो डेटा देता है उसमें एक स्थान से इसे डेटा लेना होता है और दूसरे स्थान पर देना होता है। जहाँ से डेटा लेता है वहाँ पर कू बैंड का यूज़ होता है। कू बैंड हाई फ्रिक्वेंसी पर काम करता है, जबकि जहाँ हमें डेटा प्राप्त होता है, जो हमारे यहाँ डी टू एच होता है, वो सी बैंड पर काम करता है। यहाँ लो फ्रिक्वेंसी होती है। आपने देखा होगा कि कई बार बरसात में सिग्नल ख़राब हो जाता है, उसका कारण होता है जो सी बैंड है बरसात की बूंदों से ये टूट जाता है। उस पर भी मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा। इसकी वजह से थोड़ा सा नेटवर्क ख़राब हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इसके मज़े ले पाते हैं अपने घर में कम्युनिकेशन सैटेलाइट से डेटा प्राप्त करने के बाद। किसी प्रोग्राम सोर्स से डेटा हम तक कैसे पहुंचता है, तो ये है मान लो एक प्रोग्राम सोर्स, इससे डेटा पहुंचेगा हमारे डीबीएस प्रोवाइडर तक। इस तरह से डीबीएस प्रोवाइडर तक पहुंचेगा, जिससे इस प्रोग्राम सोर्स का टाई अप होगा तो उस तक पहुंचेगा। वो यहाँ पर डेटा को इकट्ठा करेगा और दूसरे सैटेलाइट या सेम सैटेलाइट के माध्यम से, अक्सर दूसरे सैटेलाइट के माध्यम तक से हम तक पहुंचाएगा डेटा को। एक फैक्ट बताता हूं आपको, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि आपके घर में जो छतरी होती है उससे जब प्रोवाइडर आता है, कोई डी टू एच प्रोवाइडर आता है, तो वो एक निश्चित दिशा में घुमाता है। तो वो इसलिए घुमाता है क्योंकि उस सैटेलाइट की जो Geostationary orbit में है उसकी वो कौन सी जगह पे रखा हुआ है उस हिसाब से वो, अ, अपने छतरी को घुमाता है। तो इस प्रकार से पहुंचता है हमारे घरों तक डेटा जियो सिंक्रोनस orbit में स्थित सैटेलाइट के द्वारा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching atway Study.